दोस्तों आलिया अपा जफर के डारेक्शन में बनी फिल्म भारत को रेलेज हुए आज तीन दिन पूरे हो चुके है और इन तीन दिनों में भारत फिल्म ने बॉक्स और इस पर जमकर कलेक्शन किया है आपको बता देगे भारत फिल्म ने अपने पहले ही दिन 42 करोड 30 लग का कलेक्शन किया था और दूसरे दिन फिल्म ने 31 करोड का huge बिजनेस किया है और इसे साथ से फिल्म ने सिर्फ दो ही दिनों में 73 करोड 30 लग का कलेक्शन कर लिया है और अब बात करें फिल्म के तीसरे दिन के box office collection के बारे में तो तीसरे दिन भी भारत फिल्म ने box office पर करमाल का collection किया है और आरही reports के अनुसार फिल्म ने अपने तीसरे दिन लगभग 18 करोड का collection कर चुकी है और इस इसाफ से फिल्म का तीन दिनों का total collection 91 करोड 30 लाग हो गया है और बात करें फिल्म के श्टार काश्ट की तो फिल्म में सलमान खान के साथ कटिना कैफ, दिशाप पाटनी, जैकी श्रॉफ और सुनील ग्रोवर जैसे अक्टर्स ली डोल में नजर आ रहे है और अब बात करें फिल्म के बजट के बारे में तो फिल्म का total बजट 165 करोड के लगबग बताया जा रहा है तो आपको क्या लगता है फिल्म अपर 14 दिन कितने करोड का collection कर सकती है हमें कमेंट करके जरूर बताए साथ जी साथ और बॉल्ली वोड से जुडिल लेटेस्ट खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले